अफगानिस्तान में फंसा बुलंदशहर का मुकेश, भारत सरकार से लगाई न्याय की गुहार। रायबरेली जिले में कानून व्यवस्था हुई ध्वस्त, तमंचे के बल पर रेप करने की कोशिश। सोनभद्र के एनटीपीसी रिहंद परियोजना के बॉयलर में लगी आग, आग लगने से मचा हड़कंप। कानपुर देहात में अवैध असलहे के दम पर दबंगों की दिखी दबंगई, दबंग जमीन पर अवैध कब्जा करने के लिए पहुंचे। सपा सांसद का तालिबान प्रेम, तालिबान के सपोर्ट में आए शफीकुर रहमान, शफीकुर रहमान पर मुकदमा दर्ज। मेरी टिप्पणी में बच्चे के बाद। नमस्कार, मैं प्रिया स्वागत करती हूं आपका। आप देख रहे हैं prime tv. वक्त हो चला उत्तर प्रदेश की खास खबरों का। अफगानिस्तान पर तालिबानी कब्जे से पूरी दुनिया चिंतित है और सभी देश अपने नागरिकों को वहां से निकालने में जुट गए हैं। तालिबान के शासन के बाद अफगानिस्तान के हालात पर सभी की नजर है और लोगों को डर है कि वहां फिर से क्रूरता का दौर न शुरू हो जाए। लेकिन इस बीच भारत में समाजवादी पार्टी के सांसद ने तालिबान की तारीफ में कसीदे पढ़ दिए हैं। यूपी के संभल से समाजवादी पार्टी के सांसद शफीकुर रहमान बर्क ने अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे को लेकर हैरान करने वाला बयान दिया है। सपा सांसद ने कहा है कि तालिबान एक ताकत है। तालिबान ने अपने मुल्क में रूस और अमेरिका जैसे मजबूत देशों के पांव तक नहीं जमने दिए हैं। शफीकुर रहमान बर्क ने तालिबान की शान में कहा कि अब तालिबान अपने मुल्क को आज़ाद कराकर देश को खुद चलाना चाहता है। ये तालिबान का आंतरिक मामला है। जब पूरी दुनिया तालिबान की खिलाफत कर रही है, ऐसे में सपा सांसद का बयान समझ से परे नजर आता है। अब इस मामले में उनके खिलाफ मामला दर्ज हो गया है।
डॉक्टर शफीकुर बर्क संभल लोकसभा क्षेत्र से समाजवादी पार्टी के सांसद हैं। उनके द्वारा कल जो बयान दिया गया है, मैंने अखबार में पढ़ा और सोशल मीडिया पर देखा, तो वो बयान तालिबानी आतंकवादियों के समर्थन के पक्ष में देने वाला बयान है।
पूर्व में भारत की सरकार के द्वारा इस पर प्रतिबंध लगाया जा चुका है कि हम इस तालिबान संगठन के हम भर्त्सना करते हैं, उसकी निंदा करते हैं। और यदि उन्हें तालिबानी से प्रेम है, डॉक्टर शफीकुर बर्क जो संभल के सांसद हैं, यदि उन्हें तालिबानियों से प्रेम है तो वह हिंदुस्तान छोड़कर अफगानिस्तान तुरंत चले जाएं। उनको के पास यदि किराए का पैसे नहीं है, टिकट के पैसे नहीं है, हवाई जहाज की यात्रा के पैसे नहीं है, तो मैं उनको मुफ्त टिकट कराकर, अपने पैसे से उनको मुफ्त टिकट कराकर उनको भेजने का काम मैं कर सकता हूँ, यदि उनके पास पैसे नहीं है।
थाना संभल कोतवाली में कल देर रात संभल सांसद डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क व दो अन्य व्यक्ति फैजान चौधरी व मोहम्मद मुकीम के विरुद्ध अभियोग पंजीकृत किया गया है। इनके द्वारा तालिबान के संबंध में भड़काऊ बयान दिए गए। एक प्राइवेट व्यक्ति श्री राजेश सिंघल द्वारा लिखित तहरीर देकर यह बताया गया कि डॉक्टर बर्क द्वारा एक मीडिया ब्रीफिंग में तालिबान की तुलना भारत के स्वाधीनता सेनानियों के साथ की गई तथा उसकी जीत पर खुशी मनाई गई। ज्ञातव्य हो कि तालिबान भारत सरकार द्वारा घोषित एक आतंकवादी संगठन है। इस तरह के बयान देशद्रोह की श्रेणी में आते हैं। अतः उपरोक्त लिखित तहरीर के आधार पर उपरोक्त तीनों व्यक्तियों के विरुद्ध धारा 124A, 153A व 295A IPC के अंतर्गत अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है। अन्य दो व्यक्तियों द्वारा Facebook पर इसी प्रकार के बयान दिए गए, उनके विरुद्ध भी इसी FIR में अभियोग पंजीकृत किया गया है। समस्त साक्ष्य संकलन के साथ में वैधानिक कार्रवाई की जा रही है। देशद्रोह के बारे में इस तरह की बयानबाजी करने वाले व्यक्तियों अथवा सोशल मीडिया पर इस तरह की पोस्ट शेयर करने वालों के विरुद्ध।
बुलंदशहर के गंगागढ़ गांव से एक व्यक्ति अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में फंसा हुआ है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें मुकेश अफगानिस्तान में हो रहे तालिबानी कब्जे की स्थिति को बता रहा है। वीडियो में मुकेश कहता नजर आ रहा है कि वो बुलंदशहर का रहने वाला है और वो अफगानिस्तान में एक कंपनी में फंसा हुआ है। कंपनी मालिक वहां से आने नहीं दे रहा है, पासपोर्ट भी कंपनी के अंडर में ही है। वहीं भारत सरकार से युवक लगातार न्याय की गुहार लगा रहा है, उसको जल्द से जल्द वहां से निकाला जाए।
वो नहीं कह रहे हैं कि कहा था हमारा तो रास्ता बंद है और जो वीज़ा है, पासपोर्ट है, वो फोरमैन के पास है, वो दे रहे नहीं है।
अच्छा। हाँ।
और हम तो आने के रहे नहीं, कोई पता नहीं कब आएंगे कब नहीं, रास्ता तो बंद है। हम बहुत ही वो जोर लगा रहे हैं लेकिन हम आ नहीं पा रहे बाहर।
आगरा में तिरंगे और राष्ट्रगान के विरोध पर मुकदमा दर्ज किया गया है। आपको बता दें कि 15 अगस्त को आगरा की शाही जामा मस्जिद में ध्वजारोहण के बाद राष्ट्रगान हुआ था, जिसमें अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष अशफाक सैफी व शाही जामा मस्जिद के चेयरमैन असलम कुरैशी कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे थे, जिसके बाद जामा मस्जिद के चेयरमैन असलम कुरैशी को शहर मुफ्ती कुद्दस खुबेब रूमी द्वारा फोन पर धमकी दी गई थी। ऑडियो वायरल होने के बाद असलम कुरैशी की तहरीर पर आगरा के थाना मंटोला में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है।
असलम जामा मस्जिद के ऊपर जो है तिरंगा झंडा लगा के वहाँ जो है जन मन गढ़ जो है वो गवाया और अंदर मीटिंग की, जो कतई हराम है। और मुफ्ती साहब बिल्कुल वजह फरमा रहे हैं, अगर तुमने ऐसा किया तो तुम्हारे खिलाफ जो है आवाज़ उठेगी और सब लोग एक राय होकर तुम्हारे खिलाफ बोलेंगे, जिससे जो है माहौल ख़राब होगा और अल्लाह की पकड़ तुम्हारे ऊपर आएगी बहुत जल्दी। इससे सख्त नाराज़ हैं सब लोग जो है, लिहाजा हम इस बात को बर्दाश्त नहीं करेंगे कि आप जो है मस्जिद को सियासी अखाड़ा बनाएं। लिहाजा आप होश में आ जाओ, अब बहुत हो गया है, इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा कतई तौर पर जो है। और हम सब मुफ्ती साहब की आवाज़ में आवाज़ मिला रहे हैं, वो दीन की आवाज़ है, इस्लाम की आवाज़ है, इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। मस्जिद के अंदर जाके आप मीटिंग कर रहे हैं और वहाँ पर तिरंगा लहरा रहे हैं, और ये आप अपने घर पर करिए, अपना ऑफिस बनाइए वहाँ पर। अगर आप जो है चेयरमैन बने हुए हैं तो वो बनाइए अपना ऑफिस, वरना आपके खिलाफ ये आवाज़ जो है बहुत तेज़ होगी और पूरे आगरा के मुसलमान मुत्तहिद होके, बल्कि उत्तर प्रदेश के मुसलमान इकट्ठे होके जो है आपकी मुखालफत करेंगे और ये जो है आपको जो है वहाँ से बरतर।
सिद्धार्थनगर के थाना क्षेत्र होरिलापुर गांव से 25 वर्षीय युवक के नदी में डूबने की खबर सामने आ रही है। सूचना के मुताबिक होरिलापुर गांव निवासी पप्पू निषाद गांव के ही कुछ बच्चों के साथ मवेशियों को चराने गया था। जैसे ही ये घटना हुई, वहां मौजूद अन्य बच्चों ने शोर मचाया। आवाज सुनकर मौके पर पहुंचे ग्रामीणों ने नदी में छलांग लगाकर युवक की काफी तलाश की, लेकिन नदी का बहाव इतना तेज था कि युवक का मिलना असंभव था। रायबरेली के सलोन कोतवाली क्षेत्र में पुलिस की लचर कार्यशैली से जिले की कानून व्यवस्था ध्वस्त हो गई है। अपराधियों में पुलिस का कोई खौफ नहीं रहा है। खेत से घर जा रही महिला से गांव के ही युवक ने तमंचे के दम पर बलात्कार करने का प्रयास किया। वहीं महिला के शोर मचाने पर ग्रामीणों ने आरोपियों को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। आजमगढ़ प्रभारी निरीक्षक फूलपुर और उनकी टीम द्वारा चेकिंग अभियान चलाया गया। चेकिंग के दौरान हथनौरा कला में एक मोटरसाइकिल पर सवार 3 बदमाशों को रोकने की कोशिश की गई, जिसके बाद बदमाशों द्वारा पुलिस टीम पर फायरिंग की गई। वहीं जवाबी फायरिंग में एक बदमाश के पैर में गोली लग गई, जिसके बाद बदमाश को गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
हाँ सर।
आज रात 10 बजे जब फूलपुर थाने के इंस्पेक्टर और उनकी पूरी टीम हथनौरा कला पर संदिग्ध वाहन और व्यक्तियों की चेकिंग कर रही थी, तो एक मोटरसाइकिल पर 3 संदिग्ध व्यक्ति आते हुए दिखाई दिए, जिन्हें रोकने की कोशिश की गई तो उनके द्वारा पुलिस पर फायरिंग की गई। पुलिस द्वारा काउंटर फायरिंग में एक बदमाश की गोली लगी और 2 अंधेरे का फायदा उठाकर जंगल में।
वहीं रायबरेली जिले से एक ऐसा चौंकाने वाला मामला सामने आ रहा है, जहां पुलिस ने एक ट्रक नकली छेना बरामद किया है, जिसका वजन लगभग 26 क्विंटल के आसपास है। त्योहार नजदीक है, ऐसे में नकली मावे और मिठाइयों पर पुलिस की पैनी नजर है। आपको बता दें कि हरचंदनपुर गांव में एक ट्रक चालक को संदिग्ध अवस्था में पकड़ा गया। तलाशी ली गई तो पता चला ट्रक में छेना लदा है। ट्रक चालक को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और आगे की कार्रवाई में जुट गई है। सोनभद्र के बीजपुर में स्थित एनटीपीसी रिहंद परियोजना के बॉयलर में आग लग गई है। आग लगने की वजह से अफरा तफरी का माहौल बन गया है। वहीं मामले की जानकारी होने के बाद परियोजना के आला अधिकारी भी मौके पर पहुंच गए हैं। हालांकि फायर ब्रिगेड और सीआईएसएफ के जवानों ने मिलकर 2 घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया है। वहीं परियोजना के अधिकारियों द्वारा बताया गया है कि इस घटना में कोई व्यक्ति हताहत नहीं हुआ है, जबकि इस आग की घटना से हुए नुकसान का आकलन किया जा रहा है और आग के कारणों का पता भी लगाया जा रहा है। लखनऊ में नगर निगम द्वारा पटरी दुकानदारों को परेशान किए जाने का मामला सामने आ रहा है। पटरी दुकानदारों का कहना है कि हमें करीब 12 दिनों से यहां दुकान लगाए जाने से मना किया जा रहा है। उनका कहना है कि करीब 20 साल से यहां दुकान लगा रहे हैं, लेकिन फिर भी नगर निगम हमें परेशान कर रहा है। साथ ही उनका ये भी कहना है कि हमें सरकार द्वारा दिए गए 10,000 रुपए से दुकान लगाई थी, लेकिन हमें दुकान लगाने नहीं दिया जा रहा है।
बात ये है जो कोरोना काल में हम लोग का नुकसान हुआ है, मोदी सरकार ने 10,000 रुपए कारोबार के लिए दिए हैं। जब इस कारोबार के लिए हमने लोन उठाया है तो इसी कमाई से ही तो उसको भरेंगे।
बिल्कुल।
जब ये नगर निगम हमें लगाने नहीं दे रही है, हमारा सेब लादे ले रही है, हमारा अनार लादे ले रही है।
auraiya में एक युवक की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई है। आपको बता दें कि थाना बेला के कस्बा याकूबपुर में अपनी भाभी के घर आए युवक का पेड़ से लटका हुआ शव मिला, जिसके बाद इलाके में सनसनी फैल गई है। वहीं युवक के परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है। जानकारी मिलते ही थाना पुलिस और फॉरेंसिक टीम घटनास्थल पर पहुंची। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और आगे की जांच पड़ताल में जुट गई है।
आजमगढ़ पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने 25,000 का इनामी बदमाश को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई है, जिसमें एक बदमाश को गोली लगी है। वहीं गोली लगने से बदमाश गंभीर रूप से घायल हो गया है। बदमाशों के पास से तमंचा, 315 बोर कारतूस, एक अदद मोटरसाइकिल और कई चीजें बरामद हुई हैं। घायल बदमाश को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
प्रातःकाल सुबह 4:30 बजे बिलरियागंज और थाना रौनापार एक बदमाश की सूचना पर गौरिया बाजार में चेकिंग कर रहे थे तो एक बदमाश मोटरसाइकिल पर आता हुआ दिखाई दिया। उसे जब रोकने का प्रयास किया गया तो वह महाराजगंज रोड पर भागा। उधर से थाना आरटी साइड सूचना मिलने पर थाना अध्यक्ष दीदारगंज में फोर्स किया गया और बदमाश द्वारा पुलिस पार्टी पर फायरिंग करी। काउंटर फायरिंग में बदमाश की टांग में गोली लगी और उसे तत्काल अस्पताल भेजा गया। बदमाश की पहचान 1-10 के रूप में हुई है। यह एक शातिर हत्यारा लुटेरा बदमाश है। इसके द्वारा थाना गंभीरपुर क्षेत्र में कुछ दिन पूर्व एक मोटरसाइकिल मोबाइल लूटा गया था और उस व्यक्ति की हत्या कर दी गई थी। इसके ऊपर 25,000 रुपये का इनाम पूर्व में मेरे द्वारा घोषित किया गया था। इसके बाद से एक मोटरसाइकिल, तमंचा।
कानपुर देहात के कब्जा सिकंदरा थाना क्षेत्र के करीमनगर गांव में अवैध असलहे के दम पर दबंग जमीन पर अवैध कब्जा करने के लिए पहुंचे। एक बीघा जमीन को अवैध असलहे के दम पर 10 से 12 लोग मिलकर कब्जा करने आए थे। वहीं ग्रामीणों के विरोध करने पर बदमाशों ने असलहा लेकर ग्रामीणों को दौड़ा दिया। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने अवैध असलहा, 6 जिंदा कारतूस के साथ बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया है।
सर ये हो गया कि कट्टा से उन्होंने धमकाया है और ज़बरदस्ती ज़मीन रोकने की कोशिश कर रहे हैं।
फिर क्या हुआ?
फिर क्या उन्होंने धमकाया, हम लोग डर के मारे भाग गए गाँव। गाँव के कुछ लोग लेके आए तो फिर 112 नंबर कॉल किया तो असलाह से पकड़ा गया, पुलिस ने बरामद किया।
मामला ये हो गया सर कि कहना वो खेती जिसने बेची थी वो कब्जा कर रहा था ज़बरदस्ती, और जब देखने गए खेत तो असलाहा लेके 10-5 आदमी से 10 आदमी के समथिंग थे। तो हम वहाँ गए तो हमको वो एक बाबा था जिसने ज़मीन बेची थी, तो वो कहना हमको धमकी दे के और पहले तो उसने कहना हमको चिमीटा लिए था, चिमीटा से।
फिलहाल की खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें prime tv.